Hello everyone and welcome back to my channel CG Vlogger Shalini. Hopefully आप सभी सेफ होंगे और अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ winter special tea lemongrass and ginger tea. अक्सर हम घर पे मसाला चाय, अदरक वाली चाय और इलायची वाली चाय बनाते हैं, तो आज हम बनाएंगे lemongrass and ginger tea. Lemon grass easily market में मिल जाता है, इसे हम घर पे भी उगा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने गैस ऑन कर दिया है। देन इसके बाद यहाँ पे मैं एक पैन चढ़ा दूँगी। पैन में मैंने यहाँ पे एक कप पानी ऐड कर दिया है। देन इसके बाद मैं यहाँ पे एक चम्मच चाय पत्ती ऐड कर दूँगी। देन इसके बाद यहाँ पे मैं दो चम्मच चीनी ऐड कर दूँगी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा चाहते हैं तो आप इसमें ज़्यादा चीनी ऐड कर सकते हैं। एक बार इसे अच्छे से हिला लें। इसके बाद चाय पत्ती को एक से दो मिनट तक अच्छे से उबाल लेना है ताकि चाय पत्ती का कलर और फ्लेवर जल्दी से पानी में आ जाए। दूध में चाय पत्ती डालने से कलर जल्दी नहीं आता है और चाय पत्ती का फ्लेवर इन्हांस नहीं होता, इसलिए चाय पत्ती को पानी में ही अच्छे से उबाल लेना है। सो गाइस, आप देख पा रहे हैं चाय पत्ती अच्छे से उबल गई है। अब हम इसमें एक कप दूध ऐड कर देंगे। दूध आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा दूध वाली चाय चाहिए तो आप यहाँ पे दूध ज़्यादा डाल सकते हैं। इसे दो मिनट तक अच्छे से उबाल लें। सर्दियों के मौसम में इस तरह की चाय बनाकर हम पी सकते हैं। इससे सर्दी ठीक हो जाती है। अगर हमें सर दर्द हो रहा है तो सर दर्द भी ठीक हो जाता है। दूध अच्छे से उबल गया। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच घिसा हुआ अदरक ऐड कर दिया है और Lemon grass को मैंने छोटे टुकड़ों में कट करके रख दिया है। एक मिनट के बाद यहाँ पे मैं इसमें Lemon grass डाल दूँगी और इसे भी मैं दो मिनट तक अच्छे से उबाल लूँगी ताकि इसका फ्लेवर चाय में अच्छे से आ जाए। Lemon grass के कई फ़ायदे होते हैं। इससे सर दर्द ठीक होता है, सर्दी ठीक होती है। तो हम इसे बारिश में, सर्दियों के मौसम में इस तरह की चाय बनाकर पी सकते हैं। तो गैस मैंने यहाँ पे ऑफ़ कर दिया है, चाय बनकर रेडी है। सो गाइस, lemongrasstea की recipe आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेक श्योर उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।